अस्सलाम वालेकुम, मैं UmairMuneer आज की ताज़ा क्रिप्टो न्यूज़ को लेकर ilmeaalim के चैनल पे हाजिर हूँ। अभी सबसे पहले बात की जाए तो आज है 4 सितंबर 2021 और सबसे पहले अगर बिटकॉइन की बात की जाए 4 आवर टाइम पीरियड पे तो बिटकॉइन जो है वो $50,000 लेवल के ऊपर आ गया है और अभी तक मतलब पिछले कई घंटों से उसने 50,000 लेवल को अपने बरकरार रखा हुआ है और अभी भी तकरीबन 50,300 डॉलर्स के ऊपर ट्रेड हो रहा है। ये तो काफ़ी अच्छा हो गया है ओवरऑल बिटकॉइन के लिए और मार्केट के लिए भी हम लोगों ने देखा है कि मार्केट में भी काफ़ी ज़्यादा जो आल्ट कॉइन्स हैं उन लोगों ने भी काफ़ी अच्छा बुलिश रन दिखाया। और इस वक्त सबसे पहले अगर मैं Ethereum की बात करता चलूँ तो Ethereum होल्डर्स के लिए जो सा है एक तो न्यूज़ भी काफ़ी ज़बरदस्त आ रही है और दूसरा हम लोगों ने देखा है कि ये 4000 लेवल को अपने क्रॉस कर गया है और अभी भी तकरीबन 3900 डॉलर्स के ऊपर ट्रेड हो रहा है। तो Ethereum के लिए लॉन्ग रन के लिए काफ़ी अच्छी न्यूज़ आ रही है। और इसके ऊपर अगर मैं सबसे पहले आपके साथ एक चार्ट शेयर करता चलूँ तो अगर इस चार्ट के मुताबिक जो इनफ्लो है Ethereum की स्टेकिंग के अंदर वो एक दिन में बहुत ज़्यादा बढ़ा है। अगर मैं अभी आपको बताता चलूँ तो तकरीबन ये आप देख सकते हैं कि तकरीबन 3700 डॉलर्स के ऊपर 3787 डॉलर्स के ऊपर 78,000 Ethereum जो है वो स्टेक किए गए हैं, ठीक है। और ये किए गए हैं तकरीबन सितंबर 2 को, जैसा कि अभी आप यहाँ पे चार्ट में देख सकते हैं। तो इतनी बड़ी वैल्यू का जो Ethereum है उसको स्टेक करने की वजह क्या है, मतलब कि ये अगर मैं आपको बताता चलूँ तो ये जो 78,000 जो Ethereum ये बनता है ये तकरीबन 299 मिलियन डॉलर्स का Ethereum जो है ये वो बनता है। इसका मतलब ये है कि किसी शख्स ने, मतलब किसी वेल ने रिसेंटली मतलब 3787 डॉलर्स के ऊपर 299 मिलियन डॉलर्स का Ethereum खरीद के स्टेक कर दिया है, ठीक है। और ये मतलब कि ये स्टेक अब तब तक हो गया है जब तक कि Ethereum जो है Ethereum 2.0 के ऊपर कन्वर्ट नहीं हो जाता है। इसका मतलब ये है कि इस, इधर स्टेकिंग का मतलब ये नहीं कि जब चाहे मतलब कि स्टेकिंग पे लगा दिया Ethereum और जब चाहे निकाल लिया उसको, जितने मर्जी साल लगे, एक साल लगे उसको, 2 साल लगे, मतलब कि अगले 1-2 साल के लिए ये जो 299 मिलियन का जो Ethereum है ये लॉक हो चुका है। और इससे जो Ethereum है उसकी प्राइस के ऊपर बड़ा एक अच्छा इफेक्ट पड़ा है कि उसकी जो एक सपोर्ट है वो बहुत अच्छी बन गई है, ठीक है। और अगर मैं अभी आपके साथ ये भी शेयर करता चलूँ कि कितना जो Ethereum है वो बर्न हो चुका है, तो उसकी आप वैल्यू देखेंगे कि तकरीबन 190,000 Ethereum जो है ओवरऑल अभी तक बर्न हो चुका है। और इसकी वजह से तकरीबन ये 744 मिलियन डॉलर्स ऑफ वर्थ का जो Ethereum है वो अब तक बर्न हो चुका है। और इसका फ़ायदा क्या है, मतलब इतनी ज़्यादा स्टेकिंग और इतनी ज़्यादा Ethereum जो बर्न हुआ है उसका फ़ायदा ये है कि Ethereum की जो सपोर्ट है वो बहुत ज़बरदस्त बन गई है 3000 डॉलर्स के ऊपर।
इसका मतलब ये है कि वर्स्ट से वर्स्ट सिनेरियो के अंदर भी ना अगले एक से दो साल के अंदर हम लोग ये नहीं देखेंगे कि Ethereum की जो वैल्यू है वो थ्री थाउजेंड डॉलर से नीचे चले जाएगी। तो ये Ethereum होल्डर्स के लिए बहुत एक अच्छी न्यूज़ है। और इसके अलावा इतनी ज़्यादा वैल्यू का जो इन लोगों ने Ethereum को स्टेक किया है एकदम इतने बड़े वेल ने, उसका क्या मतलब है? अगर उसके बारे में अगर थोड़ी बहुत बात करते चलें तो ये जो वेल होते हैं ये भी मतलब कि ऐसे ही बिला वजह भी किसी प्रोजेक्ट के अंदर अपने पैसे इन्वेस्ट नहीं कर देते हैं, ठीक है। इनके पास प्रॉपर एक टीम होती है, वो प्रॉपर एनालिसिस करते हैं, वो लोग फिर बताते हैं उसको कि अगर आप मतलब कि इस प्रोजेक्ट के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट वगैरह करेंगे तो आपको क्या फ़ायदा होगा। तो अगर उस वेल ने मतलब three thousand seven hundred eighty seven dollars के ऊपर two hundred ninety nine million dollars अपने इन्वेस्ट किए हैं, तो उसका मतलब ये है कि उसको पता है कि ये जो लेव-, प्राइस लेवल है ना इस वक्त, ये कुछ भी नहीं है और फ्यूचर में हम लोग देखेंगे कि इसकी जो वैल्यू है वो अपने ऑल टाइम हाई तकरीबन फोर थाउजेंड वन हंड्रेड डॉलर्स के ऊपर था, उसको तोड़ के और भी बहुत ज़्यादा ऊपर जाएगा। और इसके अलावा Ethereum होल्डर्स के लिए मैं एक और अच्छी न्यूज़ उनके साथ शेयर करता चलूँ तो इस वक्त ट्विटर ने क्या किया है कि ट्विटर ने एक नया ऑप्शन जो है वो मुतारिफ़ करवाया है कि जिसके तहत लोग जो हैं वो बिटकॉइन और Ethereum के अंदर अब अपने जो फेवरेट कंटेंट क्रिएटर हैं ट्विटर के ऊपर उनको टिप्स वगैरह दे सकेंगे। रिसेंटली हम लोगों ने ऐसा जो कदम है हम लोगों ने Facebook की तरफ से देखा था, और अब ट्विटर ने क्या किया है कि ट्विटर ने टेस्ट नेट भी इसका करना शुरू कर दिया है। और इसके बाद क्या होगा कि लोग जो हैं वो अपना जो बिटकॉइन का एड्रेस है, Ethereum का एड्रेस है, वो भी ऐड कर सकेंगे अपने जो डिफरेंट एड्रेसेस हैं, लाइक पेपाल हो गया, पैट्रियन हो गया, उसके साथ साथ। तो ये जो है ये भी एक बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ है। और जैसा कि हम लोगों ने लास्ट टाइम देखा था कि 2017 के अंदर जब पेपाल ने क्रिप्टो करेंसीज को एक्सेप्ट करना शुरू किया था तो एक बहुत ज़बरदस्त बूम आया था ओवरऑल क्रिप्टो करेंसीज के अंदर। इसी तरह अब हम लोग देखेंगे कि जब ट्विटर भी इसको एक्सेप्ट करना शुरू कर देगा Ethereum को और बिटकॉइन को, तो Ethereum और बिटकॉइन की जो वैल्यू है वो और भी ज़्यादा ऊपर जाएगी। तो ओवरऑल तमाम ही जो Ethereum होल्डर्स हैं उनके लिए ये बहुत ज़बरदस्त न्यूज़ हैं और इसकी वजह से हम लोग देखेंगे कि Ethereum की जो वैल्यू है वो और ज़्यादा ऊपर जाएगी। और Ethereum के बाद अगर मैं बात करता चलूँ सोलाना की, तो सोलाना ने अपने ऑल टाइम हाईएस्ट को और भी ज़्यादा ऊपर बनाना शुरू कर दिया है और इस वक्त इसका जो ऑल टाइम है वो हंड्रेड एंड फिफ्टी डॉलर्स के ऊपर है। तो सोलाना के बारे में एनालिसिस अगर मैं आपको करता चलूँ तो पिछले एक महीने के अंदर अंदर सिर्फ सिर्फ एक महीने के अंदर अंदर 300% इंक्रीज किया है। तो सोलाना होल्डर्स के लिए और सोलाना के अंदर अगर आप लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट की है तो उसके अंदर आपको एक बहुत ज़्यादा प्रॉफिट हुआ होगा।
असल में मेन मकसद मेरा इस, इस एनालिसिस को आपके साथ शेयर करने का मकसद मेरा ये है कि मैं आपको ये डिफरेंस बता सकूं कि क्रिप्टो करेंसी की तरह अगर आप लोग इन्वेस्ट करते हैं तो तब आपको कितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा, और अगर आप मतलब कि आम जो लोकल ये जो सिस्टम एक चल रहा है बैंकिंग सिस्टम उसके अंदर इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कितना प्रॉफिट होगा। अगर आप जो आम बैंकिंग सिस्टम चल रहा है उनके अंदर अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं अपनी, तो वो आपको सालाना सेवन परसेंट सिर्फ प्रॉफिट देते हैं, ठीक है। और अगर आप क्रिप्टो करेंसीज के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप दिनों में, सिर्फ चंद दिनों में तकरीबन हंड्रेड्स ऑफ परसेंट का जो प्रॉफिट है वो आप गेन कर सकते हैं। तो ये है क्रिप्टो करेंसी, और ये फ़ायदा होता है कि अगर आप किसी अच्छे प्रोजेक्ट के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। अब अच्छे प्रोजेक्ट्स के अंदर जैसे सोलाना आ गया, कार्डानो आ गया, Ethereum आ गया और इसके अलावा पोलका डॉट आ गया, ये एक ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि फ्यूचर में और भी ज़्यादा पंप कर सकते हैं, ठीक है। और इस एनालिसिस को शेयर करने का मकसद ये भी था कि आपका जो कॉन्फिडेंस है वो क्रिप्टो करेंसी के अंदर बूस्ट होना चाहिए कि क्रिप्टो करेंसी सिर्फ एक बबल नहीं है। अगर आप किसी अच्छे प्रोजेक्ट के अंदर अपनी इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप अपनी इन्वेस्टमेंट को सिर्फ चंद दिनों के अंदर हंड्रेड्स ऑफ परसेंट का जो प्रॉफिट है वो भी आप निकाल सकते हैं। कि जैसे कि यहाँ पे सोलाना ने सिर्फ एक महीने के अंदर 310% का प्रॉफिट जो है वो अपने होल्डर्स को दिया है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि ऐसी न्यूज़ सुनने के बाद और ऐसे एनालिसिस को देखने के बाद आपका जो कॉन्फिडेंस है वो और भी ज़्यादा बूस्ट होगा क्रिप्टो करेंसी के अंदर। इसके अलावा बात करते चले न्यूज़ की, तो सबसे पहले न्यूज़ आ रही है एसईसी की तरफ से कि जहाँ पे उन्होंने दुनिया की सबसे बड़ी जो क्रिप्टो एक्सचेंज है, डिसेंट्रलाइज क्रिप्टो एक्सचेंज यूनिस्वैप, उसके ऊपर अपनी इन्वेस्टिगेशन करना शुरू कर दी है। तो जैसे कि हम लोगों ने ऑलरेडी आपको बताया था कि यूएसएसईसी ने क्या करना शुरू किया है कि उन लोगों ने जितनी भी डिसेंट्रलाइज फाइनेंस के ऊपर काम करने वाली एक्सचेंजेस हैं या ऐप्स हैं उनके ऊपर अपनी जो इन्वेस्टिगेशन है वो करना शुरू की है। तो उसी के तहत उन लोगों ने यूनिस्वैप के ऊपर अपनी जो इन्वेस्टिगेशन है वो करना शुरू की है कि जिसके तहत वो लोग यूनिस्वैप की जो मार्केटिंग है और इन्वेस्टर सर्विसेज हैं उनको इन्वेस्टिगेट करेंगे। और इसकी वजह से हम लोगों ने देखा था कि जैसी ही ये न्यूज़ आई है उसकी वजह से यूनी जो उनका कॉइन है, यूनिस्वैप का टोकन है, उसकी जो वैल्यू है उसके अंदर थोड़ा बहुत रेड रन देखने को मिला है। तो अ, अगले कुछ दिनों के लिए हमारे जो व्यूअर्स हैं उनको यही मशवरा है कि अगर आप लोग यूनिस्वैप के ऊपर अपनी जो इन्वेस्टमेंट है अगर आप लोगों ने वो की हुई है या अगर आप उसके ऊपर ट्रेडिंग वगैरह करना चाहते हैं तो अगले कुछ दिनों के लिए आप उसको रोक दें और देखते हैं कि यूनिस्वैप की तरफ से कोई रिप्लाई वगैरह आएगा, जो कि हम लोग देख रहे हैं कि काफ़ी अच्छा रिप्लाई आएगा, क्योंकि यूनिस्वैप की जो टीम है वो कमिटेड है और वो कह रही है कि वो लोग तमाम जो गवर्नमेंट के लॉज है उसको पूरा करेंगे। तो वो उसका रिप्लाई आने के बाद हम लोग देखेंगे कि यूनिस्वैप की जो वैल्यू है वो वापस से ग्रीन रन दिखाना शुरू करेगी। तो अगले चंद दिनों के लिए आप लोग जो है अपनी जो यूनिस्वैप के ऊपर, यूनिस्वैप टोकन के ऊपर अपनी जो ट्रेडिंग है उसको चंद दिनों के लिए रोकते हैं।
इसके अलावा अगर आगे आगे चलते चले तो न्यूज़ आ रही है रिपल के लिए और काफ़ी अच्छी न्यूज़ है ये रिपल के लिए कि जहाँ पे जापान की जो एक्सचेंजेस हैं उन्होंने रिपल की ट्रेडिंग को रिज्यूम कर दिया है। और हम लोगों ने देखा था कि पिछले दिनों जब यूनाइटेड स्टेट एसईसी ने रिपल के ख़िलाफ़ अपना जो केस है उसको शुरू किया था तो उसकी वजह से जापान की जो एक्सचेंजेस हैं उन्होंने रिपल को डीलिस्ट कर दिया था अपनी एक्सचेंज से। लेकिन अब रिसेंटली काफ़ी एक अच्छी न्यूज़ है ये कि जहाँ पे रैकुटेन जो कि एक तो ई कॉमर्स जाइंट है जापान का और दूसरी इनकी काफ़ी बड़ी एक एक्सचेंज है क्रिप्टो करेंसी एक्सचेंज जो कि जापान में काम करती है, उन्होंने रिपल को दोबारा से लिस्ट कर लिया है। तो ये एक काफ़ी अच्छी न्यूज़ है रिपल होल्डर्स के लिए भी। और रिपल के लिए जैसे कि मैंने आपको पिछले दिनों में बताया था कि जो केस चल रहा है एसईसी के साथ रिपल का, उसके अंदर काफ़ी अच्छी एक बेस मिल गई है रिपल को कि जिसके तहत वो लोग अपना, हम लोग देख सकते हैं कि शायद रिपल जो है वो अपना केस जीत जाएगी एसईसी के खिलाफ। तो इस अच्छी न्यूज़ को देखते हुए अब रैकुटेन जो एक्सचेंज है उन्होंने दोबारा से लिस्ट कर लिया है रिपल को। और रिपल का हम लोगों ने देखा था कि जापान के अंदर एक काफ़ी अच्छा इफेक्ट है और काफ़ी ज़्यादा जो लोग हैं वो रिपल को यूज़ कर रहे हैं और इसकी वजह से हम लोग देखेंगे कि रिपल के अंदर एक काफ़ी अच्छी इन्वेस्टमेंट आएगी जापान की तरफ से और इसकी वजह से जो रिपल की वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा ऊपर जा सकती है। तो उम्मीद करता हूँ आपको आज का न्यूज़ बुलेटिन अच्छा लगा होगा। कल तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।